नमस्कार दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सात महत्वपूर्ण important critical signature success tips के बारे में, जिससे कि आप अपने जीवन में एक महत्वपूर्ण बदलाव ला सकते हैं, पॉजिटिव वन। तो let's what of that in this video. So welcome back friends, जैसा कि मैंने बोला था कि आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Signature के इम्पॉर्टेंट टिप्स के बारे में, क्या करना चाहिए और क्या अवॉइड करना चाहिए। तो Signature आपके सबकॉन्शियस माइंड का एक पेपर पे इम्प्रिंट है। तो आप अपने Signature के द्वारा जीवन में काफ़ी क्रिटिकल बदलाव ला सकते हैं और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही रिजल्ट ओरिएंटेड है और काफ़ी लोग इससे लाभ उठा रहे हैं। So now let's start the video about it. So point number one, जो फ़र्स्ट लेटर आपके Signature का आता है वो आपके सेल्फ एस्टीम, कॉन्फिडेंस और आपके expectation from universe, your demand from universe को दर्शाता है, के बारे में बताता है। तो जो पहला वो लेटर है आपके Signature का, वो एटलीस्ट टू टाइम या थ्री टाइम बड़ा होना चाहिए आपके बाकी मिडिल जोन्स ऑफ लेटर्स से। आपके बाकी के जो नाम के अक्षर हैं, जो अल्फ़ाबेट्स हैं, उससे फ़र्स्ट लेटर कम से कम डबल तो होना चाहिए मिनिमम, बिकॉज ये बताता है कि यार this is what I am expecting from the universe, this is what I demand from the universe. और वो छोटा करेंगे तो आप, आप समझिए कि चलिए कि आप छोटी चीजें मांग रहे हैं। An example, name is Ramesh Kumar. तो ये जो फ़र्स्ट लेटर है, it can be like this. अब आप यहाँ पे देखो, ये जो ए है और ये जो आर है उसके साइज में डिफरेंस कितना है। ये यहाँ पे आप बोल सकते हो ऑलमोस्ट फोर टाइम है, बट एटलीस्ट आप डबल या थ्री टाइम तो कर सकते हो। So this is very important, this thing is very important, right? Because ये आपकी यूनिवर्स से डायरेक्ट आस्क है, डिमांड है, मेरे को बड़ा चाहिए, राइट?
अब दूसरा पॉइंट देखते हैं। ये आप दूसरा पॉइंट ये है कि आपका signature should be in upward direction, at least 30 to 45 degree upward direction में होना चाहिए। जैसे आप, आप इसका देखो, ये जो है यहाँ पे ऑलमोस्ट ये 45 डिग्री के Upward Inclination में है, तो यहाँ पे ये 30 टू 45 डिग्री का Upward Inclination आप दे सकते हो। ये आपके जीवन में क्या बताता है? ये आपके जीवन में ये बताता है कि आपकी लाइफ आगे की तरफ बढ़ेगी, ऊपर की तरफ बढ़ेगी, चढ़ान की तरफ बढ़ेगी, राइट। अब देखोगे कि कहीं पे जो लोग काफ़ी नेगेटिव हो जाते हैं या डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं या जीवन में they have already given up, तो उनकी राइटिंग या Signature आप देखोगे धीरे-धीरे डाउनवर्ड इंक्लिनेशन की तरफ चली जाती है, नीचे की तरफ झुकाव उसका बढ़ जाता है। So your signature should be always towards upward inclination. Let's talk about third point. Third point ये बोलता है कि आपके Signature के नीचे एक Support Line होनी चाहिए। Support Line लाइक दिस। अब इस Support Line का इंपॉर्टेंस क्या है? इस Support Line का इंपॉर्टेंस ये है कि ये आपको बाहर से आपके गुरुओं को का, आपके फादर का, आपके टीचर्स का, आपके सुपीरियर्स का या लाइफ में इधर उधर कहीं से भी आपको सपोर्ट प्रोवाइड करने लगता है। इसका मतलब ये है कि आपके नीचे कुछ बेस लाइन है, कुछ सपोर्ट है और ये आपके जीवन में सपोर्ट प्रोवाइड करने लगता है। Now let's move towards point is very important. आपका Signature क्लियर होना चाहिए, because clarity is one of the biggest power. And also because what happens, this shows कि you are clear in your mind what you want. आपको पता है आपको जीवन से क्या चाहिए। You are organized, you have that clarity in your mind, मुझे ये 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 चाहिए। If you are clear in your mind what you, it's easy for universe to provide you that. तो your signature should be clear. Mostly आप देखोगे Signature को लोग, मतलब इस इनिशियल लेटर आपको दिखेगा, उसके बाद immediately they will zoom towards the last, uh, letter. So ऐसे लोग जनरली अपनी चीज़ों को प्रॉपर ऑर्गेनाइज्ड समय नहीं दे पाते हैं और कई जगह पे क्लियर नहीं होते हैं। तो क्लैरिटी इज पावर, तो make your signature very clear and legible. Now move point, आप देखोगे बहुत से लोग अपने Signature को या पहले अल्फाबेट को एनसर्कल कर देते हैं, लाइक दिस, ये एनसर्कल कर देंगे, या कई बार पूरे Signature फर्स्ट Signature को कर देंगे, या कई बार पूरे ही Signature को कर देंगे। अब इसका क्या इंपॉर्टेंस है? इसका ये इंपॉर्टेंस है कि आपने अपने लाइफ में बाउंड्रीज क्रिएट कर दी, लिमिटेशंस क्रिएट कर दी, आपने अपने पोटेंशियल को एनसर्कल कर दिया, एक बाउंड्री में कैद कर दिया। सो, इससे आपको पूर्ण रूप से आगे बढ़ने में मदद नहीं मिलती है, हर्डल्स मिलते हैं। So this should be always avoided, encircling should be always avoided. Now coming to sixth point, this is also very important. कई बार आप देखोगे लोग अपने Signature को खुद ही स्ट्राइक कर देते हैं, डबल स्ट्राइक कर देते हैं। If you have to take example, like आप देखोगे लोग अपने Signature को लिखेंगे और यूं काट देंगे। अगर आप अपने ही Signature को काटते हो, आप अपने ही विचारधारा को सेल्फ कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हो, अपने आप को ही आप सेल्फ कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हो, अपने आप पे ही आपको भरोसा नहीं है, अपने आप को ही आप नेगेट कर देते हो। तो one should always avoid putting strike on your signature. अपनी Signature को काट देना। आप देखो कई पहला लेटर लिख के ही काट देते हैं या यूं कर देते हैं ये। तो अगर आप अपने Signature को काटते हो तो you are self contradicting yourself, तो please do avoid that. Now moving to the other point, which is the last point, last important point, many other point, but last point for this video. कई बार आप देखोगे कुछ लोग अपने Signature के अंत में डॉट लगा देते हैं, फुल स्टॉप। ये एक तरह से अपने पोटेंशियल के आगे फुल स्टॉप लगाना हो जाता है, अपने, अपनी बढ़त को, अपनी ग्रोथ को खुद ही कैद कर लेना हो जाता है। अपने साइकोलॉजिकली हम एक फुल स्टॉप लगा देते हैं कि यार मैं इससे आगे नहीं जाना चाहता हूँ या नहीं बढ़ना चाहता हूँ, या अपने आगे ही एक बैरियर ड्रॉ कर देते हैं। तो do not put full stop और dot after your signature. So उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये टिप्स आपके लिए ज़रूर कारगर होंगी और अगर आप अपने Signature में आ, कुछ गलतियाँ कर रहे हो जो मेजर मिस्टेक्स हैं वो उसको अवॉइड करें और जो अच्छे इनपुट्स हैं उनको ज़रूर आप लाइफ में अप्लाई करें। And this definitely changes one's life. It takes some time but it definitely makes changes. आप इसको कुछ महीनों तक ज़रूर प्रैक्टिस करें, करेक्शन के Signature को करेक्ट करके आप प्रैक्टिस ज़रूर करें। And do let me the changes, the positive changes which comes into your life. And आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में ज़रूर अपने राय कमेंट बॉक्स के थ्रू दें। And if you like the video then please do subscribe it, like it and share it with your friends. So thank you so much for watching the video.